चलिए, शुरू करते हैं शांत एकांत स्थल में एक खोजी बुद्ध के समीप गया सच्चे सुख की ओर मार्गदर्शन की तलाश में बुद्ध, जिनकी शिक्षाएं दुनिया भर में चर्चा में हैं ने खोजी को एक दरपन दिया उन्होंने खोजी से कहा कि इस दरपन में आत्म पराधीनता की प्रतिष्ठा है दरपन में देखने पर ही खोजी को समझ में आया कि यह कहानी उसके अंदर की विचार शीलता की महत्व पूर्णता को उजागर करने का एक माध्यम है बुद्ध ने विवेक पूर्ण भाषा में समझाया कि मन एक पराधीनी है जिसका परिचय विचारों से होता है उन्होंने खोजी को उसके विचारों पर विचार करने का प्रेरणा दिया क्योंकि उसी अंश में वह सच्चे सुख की कुंजी छुपी थी दरपण ने उसको उसके आत्मा की स्थिति को विचार करने के लिए एक साधन के रूप में सेवित किया इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि आत्मा का अध्ययन करके ही हम असली सुख की प्राप्ति कर सकते हैं क्योंकि विचार ही हमारे जीवन को आकार देने वाली शक्ती है। बुद्ध की इस कहानी में विचारों के महत्व को समझने के लिए हमें अपने मन को खोलने और स्विकार करने की आवश्यक्ता है। विचारों को समझने के माध्यम से ही हम अपनी भलाईयों और समाज के प्रती उदार भावना पैदा कर सकते हैं यह कहानी हमें सिखाती है कि सच्चे सुख की प्राप्ति में आत्म ज्यान और विचारों का महत्वपूर्ण भूमिका है जो हमें जीवन के सफर में मार्ग दर्शन कर सकती है बुद्ध की कहानी विचारों का बाग एक प्रेरणा दायक परिप्रेक्ष में हमें एक सुन्दर बाग की तस्वीर पेश करती है जो मानव मन की उदारता और दया की सहनुभूती से भरा हुआ है बुद्ध ने अपने शिश्यों से बाग के माध्यम से बताया कि मन हमारी चेतना की तुलना में फली भूत मिट्टी के समान है उन्होंने स्पष्ट किया कि हमारे मन के विचार हमारे जीवन के बाग के बीज होते है यदि हम सकारात्मक विचार बोते हैं तो हम खुशियों और संपूर्णता के भव्य फलों का अनुभव करेंगे बुद्ध ने विशेशकर यहां परिप्रेक्ष में दया और करुणा के विचारों का महत्व बताया उन्होंने कहा कि जैसे हम बाग में फूलों को बढ़ावा देने के लिए उरवरित मिट्टी को चुनते हैं ठीक वैसे ही सकारात्मक विचारों को अपना कर हम अपने मन को उदार और सहानुभूती से भर सकते हैं यह कहानी हमें सिखाती है कि हमारे मन के विचार हमारे जीवन को कैसे प्रभावित करते हैं यह एक बीज की भाती है जो आने वाले समय में हमारे अच्छे या बुरे फलों का संचार करते हैं इसके अलावा बुद्ध ने हमें यह भी शिक्षा दी है कि दया और करुणा के बीजों को बोने ताकि हम अपने आसपास के सभी संबंधों में सहानुभूती और उदारता का विकास कर सकें। इस कहानी के माध्यम से हमें यह बताया जाता है कि हमारे मन के स्वास्थ्य पर हमारे विचारों का कैसा प्रभाव पड़ता है और कैसे हम अपने जीवन को सकारात्मक्ता और सहानुभूती के माध्यम से सुधार सकते हैं। इस बाग की तस्वीर से हमें यह सिखने को मिलता है कि अपने मन को एक उदार और पूरश्कृत तत्व से भरना हमारे जीवन को सुंदर्ता और सम्रिध्ध की दिशा में मोड सकता है। बुद्ध की इरादे की नदी कहानी हमें जीवन के महत्वपूर्ण सिध्धान्तों को समझाती है जिसमें आत्मसंयम और समवेदन शीलता का महत्व उजागर होता है। कहानी में बुद्ध ने अपने शिश्यों को एक बहती हुई नदी की तस्वीर दी। नदी का प्रतीक जीवन के चलन को दर्शाता है जो हमारी इच्छाओं और उद्दीपनों के साथ बहता है। बुद्ध ने बताया कि नदी के तीर पर खड़ा होकर हमें अपने इरादों को ध्यान में रख कर चलना चाहिए। इस कहानी का संदेश है कि हमें अपने इरादों को समवेदन शीलता से चुनना चाहिए। जैसे ही हम अपने चेतन में स्थिर्ता और संयम को लाते हैं, हम जीवन की नदी को धारा प्रवाह से पार करने के लिए तयार हो जाते हैं। इस कहानी का संदेश है कि हमें अपने बुद्ध ने इस कहानी के माध्यम से हमें बताया कि हमें जीवन में स्थिर्ता और ध्यान की आवशक्ता है. जब हम अपने मन को विचारों के चंचल स्रोतों से मुक्त करते हैं, तब हम अपने इरादों की सठीक दिशा में अग्रसर होते हैं इस कहानी का संदेश है कि हमें अपने बुद्ध ने इस कहानी के माध्यम से हमें बताया कि हमें जीवन में स्थिर्ता और ध्यान की आवशकता है। जब हम अपने मन को विचारों के चंचल स्रोतों से मुक्त करते हैं, तब हम अपने इरादों की सठीक दिशा में अग्रसर होते हैं. ये रहा हमारा आज का वीडियो दोस्तों, आपका धन्यवाद कि आपने समय निकाला हमारे साथ, आपकी सहायता और सपोर्ट के लिए हम हमेशा कृतजर रहेंगे. अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कृपया करके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप हमारे नए वीडियो को न खोएं. हम मिलेंगे अगले वीडियो में. तब तक के लिए खयाल रखें, सुरक्षित रहें, हस्ते रहें. जय हिंद!